आपको दिख रहा होगा ब्यूटिफुल सा फ्लावर यह टोमाटो का फ्लावर नहीं है यहां बीच में एक स्टिक है गोरिचोरी प्लांट की उसी में फ्लावर खिला हुआ है तो यह फर्स्ट फ्लावरिंग है इस सीजन की सीजन मतलब गर्मियों का सीजन तो आज मैं आपको पोस्टिंग करने पर एक टिप देने वाली हूं या फिर पुरा प्रोसेस ही आपको जल्दी जल्दी समझा देती हूं यह देखिए किचन वेस्ट है मेरा और यहां देखिए यह 50 लीटर की पानी की जो टेंकी होती है ना हम सबके घर में टेंकर जो होता है जिसे मोटर चला नीचे की तरफ देखिए मैंने इसमें एक टॉंटी लगवा लिए है हजबन नहीं लगाई है मैंने खुद नहीं लगाई या फिर मैंने खुद नहीं लगाई तो यह पूरी टेंकी जो आप देख रहे हो एक महना हो गया है मैंने इसको खाली कर दिया है मतलब इसमें कमपो मतलब आप किसी भी चीज को मान लो यह आपका कंपोस्ट भी ने आपने उपर तक फिल किया तो डिकंपोस्ट होके वह हाफ हो जाता है तो मुझे मतलब की 500 लिटर की टंकी मैंने फिल की तो मुझे उसमें से हाफ से ज्यादा फिल हो गई है सारे प्लांट पड़े हैं इसमें घर में से कुछ निकलता है सब्जियों के चिलके या कुछ भी फालों के चिलके सिर्फ पिल वह मैं डाल देती हूं इस तरह से सबसे पहले बॉटम में हमने क्या किया था नीचे की तरफ इसका जो बॉटम हॉ से यार बनाई है उसके ऊपर प्लास्टिक ऎनट की जाली रख् ही है मैंने जिसमें इतने मोटे मोटे च्हेद है सिर्फ इतने मोटे मोटे छेदर जिससे सिर्फ liquid fertilizer जो भी हम posting करते हो इसमें से liquid निकलता है तो वो नीचे जाता है इस tank को खोल कर मैं वो liquid निकाल लेती हूँ फिर अपने plant पे इसको डालती हूँ आने वाले किसी वीडियो पे मैं आप सब के साथ share करूँगी तो नीचे की तरफ जाली है जाली के उपर मैंने इसी तरह से कटाई छड़ाए करके प्लान डाले है kitchen waste डाला है जो भी निकला और उसके बाद उपर से देखी इस तरह से मिट्टी की लेयर बना दी है फिर दुबारा से वही किया kitchen waste डाला मिट्टी की लेयर बना दी अभी तक यही process चल रहा है इसमें last में जब यह उपर तक पूरी फिल हो जाती है तो मैं क्या करती हूँ उपर एक layer बना देती हूँ अपने kitchen waste compost की या गोबर की खाद या वर्मी compost जो हो तो एक layer बना देती हूँ ऐसे ऐसे छिड़क कर पतली सी layer उसके बाद उपर से एक और मिटी के layer बना देती हूँ और उसमें डालूट करकर डालती हूँ दही का पानी लसी का पानी या फिर बुड को डालूट करके वो डालती हूँ और उसके बाद इसे cover कर देती हूँ लग भग 20-22 दिन के बाद मैं इसमें प्लांट लगाती हूँ इस बार क्या है कि ये वाला प्लांट जो है इसको बहुत सारे सीड बन रहे हैं तो मुझे इस प्लांट के सीड चाहिए थे इसलिए मैंने इस प्लांट को बहर नहीं निकाला ये इतना एरिय जो आपको दिख रहा है ये ऐसे का ऐसे ही है मैंने यहां की मिट्टी नहीं चेड़ी बाकी सारा पूरा मैंने इसको खाली करा नीचे तक यहां का नहीं करा ये मुझे नहीं हुआ क्योंकि मैं और बेटा हम दोनों ने मिलके इसको अलग-अलग दिन करा है आर्दस बाल्टी आज मैंने निकाल दी अगले दिन आर्दस बाल्टी बेटे ने निकाली तो इस तरह सी निकला है क्योंकि मैं भी ठक जाती हूँ और ये प्लांट मैंने अभी छे-साथ दिन होए हैं यहां पर लगा दिया है कनेर का प्लांट है हम इसको फेक ना सोच रहे थे ठीक है हजबन ने कहाता है इसे फेक दो मैं अच्छी क्वालिटी का लाकी दूँगा इसमें यलो कलर के फ्लावर आते है मुझे पिंक ज़्यादा पसंद है हजबन को भी तो किसे स चाइक है को लिए अपनिक आप Beekं कंटेनर में कंपोस्टिंग करने का अगर आप इस तरह से छोटे किसी कंटेनर में कर रहे हो या वहां देखो वह सब जो है उनमें क्या करती हूं मैं एक महिने में अपर नीचे प्लाट प्लूट देती हूँ फिर इससे मेरा कंपोस्ट यह है बड़ी जल्दी से रड़ी हो झाल वाश्षिंग